नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि आज शाम के पांच-चालिस के उपरांत जिंदगी में होने वाला है। सबसे भयंकर घटना जो आपने आज तक अपने जीवन में नहीं सोचा होगा, वह सच आपके सामने आने वाला है। बस आप इस वीडियो को अकेले में ध्यान से देखिएगा। यह वीडियो आप सभी की जिंदगी के लिए सबसे भाग्यशाली वीडियो है। अगर आप इन्हें आज नहीं देखेंगे तो दोस्तों जीवन भर आपको पच्टाना पड़ेगा। क्योंकि कुछ ऐसे ही खास बाते हैं जो कि आपको जानना बेहद ही आवश्यक है। जी हाँ दोस्तों आने वाले 24 घंटे के अंदर आपकी चमकाल में पड़े ही भयंकर ग्रहों की स्थिती बन रही है। यह समय कुछ बातों का ध्यान नहीं रखेंगे तो दुनियादारी सब को छोड़ना पड़ेगा। बिल्कुल ही आप अकेले रह जाएंगे। जी हाँ दोस्तों अगर जिन्दगी प्यारी है तो आज के इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। यह एक देवी आप से नाराज होने वाले हैं और इनके नाराज होते ही आपको तीन तरह से परिशानियों का सामना करना पड़ेगा। यह दोस्तों यह कह सकते हैं कि आपके उपर से एक ऐसी चाया या हटने वाली है जो आपको बहुत लंबे समय से बचा कर चली आ रही है। यह दोस्तों आपको यकीन नहो तो आप विचार करके देखिए कि कई बार आपके जीवन में ऐसी परिस्थितियों का निर्माण हुआ है। जब आपको भैंकर नुकसान हो सकता था यहां तक कि आपकी जान भी जा सकती थी लेकिन आपको बाल बाल किसी ने बचाया ये दोस्त कौन है। आपके जीवन से जुड़ी हर एक समस्या का समाधान मिल सकता है यदि आप इस वीडियो में बताई गई बातों को अच्छी तरह से समझेंगे और समझने के बाद इन बातों को अपने जीवन में भी लागू करेंगे तब आप देखेंगे कि आपका जीवन कुछ ही दिनों में बदलना शुरू हो जाएगा जी हाँ, दोस्तों आपको इस दिदी के बारे में जानकारी होना बहुत आवश्यक है अब तक आप इनसे अंजान हैं लेकिन इन्होंने आपकी हर समय रक्षा की है आपको बचाया है, आपको भयंकर से भयंकर पीड़ा से मुक्त कराने का कार्य किया है जी हाँ, दोस्तों कई बार आपको स्वैम को भी ऐसा महसूस हुआ है कि आपका बहुत बड़ा नुक्सान हो सकता था लेकिन किसी कारणवश्वह कम हुआ और आपको थोड़ी सी राहत मिली हालांकि आपके जीवन में परिशानियों का दौर अभी समाप्त नहीं हुआ है क्योंकि कुछ जरूरी मूलभूत बाते हैं जिनके बारे में आप विचार नहीं करते हैं या यूं कहें कि कोई आपको बता और उन्हीं लगातार होने वाली गलतियों की कीमत चुका रहे हैं लगातार परिशान रह रहे हैं आपके द्वारा किये गए कर्मों का भी सही फल उचित परिणाम आपको प्राप्त नहीं हो रहा है मन वांचित सफलता आपको मिल नहीं पा रहे हैं जी हाँ दोस्तों आपके मन में कई प्रकार के प्रश्ण उठते रहते हैं कि आखिर भगवान आपके साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं क्यों आपको हद से ज्यादा तकलीफ है, मिल रही है क्यों लोग आपको समझ नहीं पा रहे हैं जिनके साथ आप अच्छा करते हैं उनके साथ भी आपकी बुराईयां क्यों हो जाती हैं आखिर आपने ऐसा क्या कर दिया या आपके साथ क्या है ऐसा गलत है कि आपके कश्ट, आपकी परेशानियां या यूँ कहें कि आपके दुखों के दिन समाप्त ही नहीं हो रहे हैं तो दोस्तों हम एक एक करके आपके जीवन की हर एक बात को विस्तार से समझाने का प्रयास करेंगे आप ध्यान से वीडियो को देखें समझें कि आपके जीवन में क्या गलत है क्योंकि दोस्तों प्रयास तो आपको ही करने होंगे और प्रयास करने के लिए आप कुछ सही घ्यान होना बहुत आवश्यक है बहुत कम ही लोग ऐसे हैं इस संसार में जो किसी को सही घ्यान देते हैं लोग अपने मन के मुताबिक जानकारी को तोड मरोड कर दूसरों को देते हैं और बदले में उनसे पैसे आते हैं जब आपको सही घ्यान कहीं से प्राप्त हो तो उसे अवश्य ले लेना चाहिए क्योंकि जीवन में मुक्ती का मार्ग घ्यान की राह पर चल कर ही प्राप्त होता है दोस्तों दोस्तों हम आपको गारंटी देते हैं कि आपको इस तरह का घ्यान जो आगे हम आपको वीडियो में देने जा रहे हैं पूरे यूट्यूब पर कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगा ऐसा इसलिए हम कह रहे हैं क्योंकि लोग इस तरह की बातों को बताने के लिए बदले में पैसे की मांग करते हैं ये दोस्तों लोगों ने इस तरह के व्यापार चला रखे हैं कि लोग दूसरों को राहत पहुंचाते हैं लेकिन बदले में उनसे मोटी मोटी रकम की मांग लेते हैं या ले लेते हैं और लोग उन्हें देते भी हैं। बदले में उन्हें समाधान तो प्राप्त होते ही हैं लेकिन हम आपको इतनी महत्वपूर्ण जानकारियां मुफ्त में देने का कार्य है। रहे हैं दोस्तों, हमें आपसे किसी भी प्रकार का लालच नहीं है। हमें बस इतना चाहिए कि मा भद्रकाली हमारी भक्ती से प्रसन्न रहे और दूसरों के हित में हमारे द्वारा किये गए प्रयास सफल रहे। बस यही हमारे जीवन का और हमारी मेहनत का उद्देश्य है कि यदि आपके जीवन में एक परसेंट भी बदलाव आता है। आपको लाब प्राप्त होता है तो हम समझेंगे कि हमारी मा भद्रकाली के लिए भरती सफल रही। हमारे पुन्य का घड़ा भर गया और हमारा जीवन भी सफल रहा तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। लेकिन वीडियो शुरुआत करने से पहले आपसे एक निवेदन है कि कॉमेंट में पूरे भद्रकाली लिखना ना भूले। दोस्तों माता को अपने जीवन में शामिल कर ले अपने जीवन के हर एक महत्वपूर्ण कार्य को करने से पहले माता को याद करें और अपने महत्वपूर्ण कार्य को माता को समर्पित जी हाँ दोस्तों इस भाव के साथ अपने जीवन की शुरुआत करेंगे या अपने द और शुभम बनाने के लिए आगे बढ़कर ना आए। जी हाँ दोस्तों, तो इसी लिए हम अपने हर वीडियो में आपसे ये बात कहते हैं कि माता को याद करके जैमा भवानी अवश्य लिखें। माता आपका उधार और कल्यान करेंगे। ये दोस्तों, इसी के साथ साथ आपसे एक छोटा सा निवेदन और है। यदि आप चैनल पर पहली बार आएं हैं, तो आप हमारे प्रयास को सराहा सकते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को अवश्य दबा दें। क्योंकि दोस्तों, हम आप सभी के लिए हर रोज नए नए वीडियो लाते हैं, बहुत ही छानबीन करना पड़ता है और इसके लिए हम आपसे कुछ नहीं चाहते हैं। बस आप हमारे चैनल से जुड़ जाए, इससे हमारा चैनल परिवार बड़ा होता है और हमारा मनुबल भी पड़ता है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि आपके जीवन की स्थिती कुछ इस प्रकार की है, कि कोई कहता है कि आपकी ग्रह स्थिती अच्छी है। फलाना ग्रह आपको लाभ देने जा रहा है और आपके आने वाले समय में अलग अलग प्रकार के लाभ मिलेंगे। लेकिन आप देखते हैं कि आपके जीवन में कोई बदलाव आ ही नहीं रहा है। आपके प्रयास सफल हो ही नहीं रहे हैं। आप तो सोच रहे हैं वह आपक को प्राप्त नहीं हो पा रहा ग्रहस्थिती अच्छी होने के बाद भी आपको लाभ प्राप्त नहीं होते हैं उल्टा होता यह है कि जब लोग कहते हैं कि आपके जीवन में कुछ अच्छा होने वाला है इसकी वजह होने उल्टा लगता है और आपके जीवन में बुरा होने कुछ परेशानियां आपके आगे आने लगती हैं तो आप विचार करते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं हिर कि आपके साथ कुछ अनर्थ हो रहा है तो हम आपको बताएं दोस्त, ऐसा कुछ भी नहीं है उस से अच्छी गरहस्थिती का यह ग्रहों की सुंदर चाल का आपको सही प्राप्त नहीं हो पाता है इसका कारण क्या है दोस्तों ग्रहों की जो स्थिति होती है वह एक विशेश उर्जा का निर्मान करती है हर ग्रह की अपनी एक उर्जा होती है अपना एक स्वभाव होता है जब कोई अच्छा ग्रह आपके पक्ष में होता है मजबूत होता है तो आपके दुख तकलीफ कम नहीं होंगे और यदि आपके आसपास नकारात्मक उर्जा का वातावरण जीवन भर बना रहेगा तब भी आपला प्राप्त नहीं कर पाएंगे मन चाहा जीवन जी नहीं पाएंगे यहां तक कि किसी भी देवी देवता की क्रपा तक आपको विडियों में आपको बहुत गहरी और बहुत मूलभूत बात पता चलने वाली है हम आपको एक ऐसी विशेश बात बताएंगे जिसको जानने के बाद गारंटी देते हैं कि आपका जीवन बदलना शुरू हो जाएगा कई लोगों के जीवन में बहुत बड़े-बड़े मे बदलाव आए हैं जो दोस्तों ईश्वर की रोखी कृपा ग्रहों की बदली हुई चाल सब कुछ उनके पक्ष में होने लगा और उनकी मेहनत का उन्हें सही फल प्राप्त होने लगा है आपके आसपास की तब आप कोई उपाय भी करें तो आपको उपाय का सही फल प्राप होगा जी हां दोस्तों जैसे कि कर्ज निवारन का कोई उपाय आपने कर लिया अब कर्ज निवारन का उपाय करते ही उर्जा उत्पन्न होती है जैसे आपने भगवान भोलेनात का बढ़केश्वर महादेव का कर्ज निवारन उपाय किया तो उसे मठकेश्वर महादेव की सकारात्मक उर्जा आपके पास आएगी आपके जीवन को बदलने की कोशिश करेगी वह शुद्ध सकारात्मक उर्जा है लेकिन आपके आसपास नकारात्मक उर्जा का वातावरण है तो वही उर्जा भी आपको संपूर्ण लाब प्रदान नहीं कर पाएगी अब आप ऐसे में सोचेंगे कि उपाए बेकार है उपाए का कोई लाब नहीं है जीवन में कोई बदलाव तो आया नहीं इसका मतलब है जिसने उपाए बताया उसने जूट बोला या फिर जो उपाए है वही बेकार है लेकिन दोस्तों ना तो उपाए बता आने वाला जूट बोल रहा है और नाहीं उपाय खराब है। दोनों ही अच्छे हैं क्योंकि इन उपायों से दूसरों को लाब हुए हैं तो आपको क्यों नहीं हो रहे तो फिर सोचने वाली बात ये है कि कमी कहां है। अब कमी ये है कि आपको अपने आसपास के उरजा के नक आपके जीवन में बदलाव नहीं आएंगे तो अब आपके जीवन में बदलाव लाने के लिए कौन जिम्मेदार है। आप कहां जाएं। किसका सहारा लें। तो दोस्तों हम आपको बताएं कि ऐसे में बस आपको एक ही काम करना है और वह काम क्या है। अब आप ध्यान से स आपके पितरों के पास है लेकिन आपके संपूर्ण कुल का पालन पोशन आपके संपूर्ण कुल का भला बुरा विचार करने का जिम्मा किसके पास है। कुल देवी का जी हाँ दोस्तों कुल देवी एक ऐसी होती है जिने हमारे पूरवजने पूछना शुरू किया था फिर वह एक से चला बना और पीढ़ी दर पीढ़ी देवी की लगातार पूजा आराधना होनी शुरू हुई यह है कि देवी कुल देवी का काम करती है यानि कि आपके संपूर्ण कुल की रक्षा करना आपके कुल का पोशन करना इन देवी का कार्य हो जाता है तो जब तक ये सिलसिला लगातार चलता रहता है सब कुछ ठीक बना रहता है लेकिन कई पीडियां गुजर जाने के बाद लोग धीरे धीरे बोलना शुरू कर देते हैं और एक समय ऐसा आता है जब लोग यह भी भूल जाते हैं कि उनकी कोई कुल देवी है भी या नहीं है तो फिर होता ये है कि आप बेशक भूल जाएं लेकिन कुछ पीडियों तक कुछ समय तक माता की छाया आपके उपर बनी रहती है और आपके कुल की रक्षा होती रहती है लेकिन जब लंबे समय तक माता का निरादर होता है पूजा पाठ नहीं होती है तो माता आपसे रुष्ट होने लगती है और धीरे धीरे आप जब जीवन में आगे बढ़ते हैं तो एक समय वह आता है कि जब माता की छत्रचाया आपके कुल से हट जाती है ऐसे में होता है यह है कि नकारात्मक शक्तियां फिर आपको घेरना शुरू कर देती है हमने आपको अपने पिछले एक वीडियो में भी बताया था कि आप अपने जीवन में चाहे कोई कार्य करें या ना करें किसी भी देवता की पूजा करें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता यह आपका अपना निजी विचार है लेकिन आप दो चीजें अवश्य अपने जीवन में शामिल करें पहला कि अपने पित्र देवता का पूजन अवश्य करें अपने पित्रों को मान सम्मान दें और उनके नाम का एक दीपक दक्षिन दिशा में अवश्य जलाएं दूसरा कि अपनी कुल देवी को कभी न भूले, कुल देवी को याद करते रहे और उनकी भी पूजा आराधना लगातार करते रहे जी हां दोस्तों, जो इंसान यह तो कार्य करेगा चाहे ऐसी ही परिस्थिति गाना बनी रहे उस इनसान के जीवन में बुरा हो नहीं सकता हाँ, जीवन में उतार चड़ाव आ सकते हैं लेकिन उन उतार चड़ाव की संख्या कम होगी तीवर्ता ताकत कम होगी और आप की सहन शक्ती पढ़ जाएगी और एक दिन वह आएगा जब आप जीवन की हर एक विशम परिस्थिती से उठकर खड़े हो जाएंगे और अपना मनवांचित जीवन, खुशहाल जीवन जीना शुरू कर देंगे जी हाँ दोस्तों, आप हमारे कहने से एक बार यह कार्य अवश्य करिएगा दोस्तों, आपको यह नहीं पता कि आपको अपनी पिक्चर पूर्वजों का पूजन कैसे करना है तो आपको दो कार्य करने है, बहुत ही सरल है आप बस इन्हें अपनी आदत में शामिल कर लीजिए घर की महिलाओं से कहिए कि जब रोटी बनाएं तो पहली रोटी गाए की और आखरी रोटी कुट्टे की अवश्य बनाएं क्योंकि गाए और कुट्टा दोनों ही पितरों के सूचक है जब भी आप गाए को और कुट्टे को भोजन कराते हैं समझिए आपके पत्र प्राप्त हो जाते हैं और आपको आशीरवाद देते हैं आपके घर की रक्षा करते हैं जी हाँ दोस्तों जिस इनसान के पुत्र प्राप्त होते हैं खुश होते हैं आशीरवाद दे रहे होते हैं उस इनसान के जीवन में विपत्तियां किसी कीमत में आ नहीं सकती और वह जो भी पूजा पाठ करेगा उसका उसे पूरा फल प्राप्थ होगा क्यूंकि पितरों का काम भी है आपके आसपास की नकारातमक उरजा को आपसे दूर करना और आपके जीवन में शुद्ध सकारातमक उरजा को भर लेकिन इससे भी महत्वकूर्य कार्य है जी हाँ दोस्तों आपके घर की दहलीज होती है वहाँ पर आपकी कुल देवी या देवता का वास माना जाता है अब आप समझे कि माता का कितना अधिक प्रभाव है जब भी कोई नकारात्मक उर्जा आपके घर में प्रवेश करने की कोशिश करेंगी माता दहलीज पर खड़ ये है कि अपनी कुल देवी या देवता के नाम का एक दीपक शाम के समय जी हाँ दोस्तों संध्या काल में अपनी दहलीज पर अवश्य लाना है जी हाँ दोस्तों अब ऐसे में कुछ लोग ये कहेंगे कि उन्हें नहीं पता कि उनकी कुल देवी कौन सी है या कुल देवता कौन से हैं ऐसे में आप अपनी कुल देवी और कुल देवता का पता लगा सकते हैं इसके लिए बहुत सुंदर सा अच्छा सा प्रयोग है सपने में आपकी कुल देवी देवता खुद आएंगे और आपको कोई न कोई ऐसा संकेत अवश्य देंगे जिससे आप आपको पता च देवता के प्रतिसम्मान अवश्य होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों, बहुत सारी ऐसी नकारात्मक उर्जह होती है, जो जीवन में प्रभाव डालती है. जीवन में परिशानियों का कारण बनती है, और उन नकारात्मक उरजह से रक्षा करने के लिए, हमें सकारात्मक उर्जाओं का पूर्ण सहयोग चाहिए तो देवी देवता जब हमारी रक्षा करने के लिए तैयार होती है तो फिर हमारा जीवन पूर्ण रूप से बदलता रहता है और हमें अच्छा और सुन्दर जीवन प्राप्त होता है तो अब ध्यान से सुनिए कि आपको कैसे पता लगाना है कि आपकी कुल देवी कौन सी है या दोस्तों यह प्रयोग आपका शुरू होगा शुक्रवार के दिन से शुक्रवार के दिन आपको रात को नौ बजे बजे यह दोस्त और रात्री के समय ही यह प्रयोग करना है अभी आपको पता नहीं है लेकिन आप खाली कुल देवी देवता के नाम से स्थापित करना है और उस नारियल पर आपको ओम लिखना है वह भी हल्दी या फिर चंदन के साथ में जिन दोस्तों लाल सिंदूर का भी प्रयोग आप कर सकते हैं इस से कोई फर्क नहीं बढ़ता है अब आप उस कलर्स के उपर एक धकन रखेंगे और उस धकन के उपर आप थोड़ा सा अन रखेंगे गेहूं रख सकते हैं और अन्ने के उपर आप उस नारियल को स्थापित करेंगे और साथ दिनों का यह प्रयोग रहेगा साथ जन्मों तक यह नारियल आपके घर में स्थापित रहेगा अब आपको करना यह है कि आप एक गाय के घी का दीपक जलाएंगे और अपने मन में यह आवाहन करेंगे किसी कुल्देवी कुल्देवता आप जो भी हैं हम आपके बारे में नहीं जानते हैं हमें किसी ने नहीं बताया है हम नादान हैं हम आपके बारे में भूल चुके हैं लेकिन अब हमारी इच्छा है कि हम आपका पूजन करें आपकी पूजा पाठ के द्वारा हम अपने जीवन का उद्धार करना चाहते हैं तो हमें यह अवसर प्रदान करें आप कौन है यदि हमें पता चल जाएगा तो हम आपकी नियमित जीवन भर पूजा पाठ करेंगे और आगे से आपको शिकायत का कोई मौका नहीं देंगे दोस्तों आपको यह अपने मन में विचार करना है आप कुछ इस से अलग भी विचार कर सकते हैं कोई फर्क नहीं पड़ता है बस आपको अपनी कुल देवी अधिवक्ता के बारे में यह आवाहन करना है कि आप आईए और हमें सपने के माध्यम से कोई संकेत दीजिए कि आप कौन है हम आपकी पूजा आराधना करना चाहते हैं जी हां दोस्तों आप साथ दिन तक किया करिए यानि कि शुक्रवार से आप इस प्रयोग को गाना शुरू करिए और नियमित करना है आपको इस प्रयोग के दौरान अपने खान-पान पर भी ध्यान देना है यानि कि शु नहीं होते हैं कि भोजन सात्विक होना चाहिए ब्रह्म का पूर्ण रुप से पालन होना चाहिए जो साथ दिनों तक आपको इन सब बातों का ध्यान रखना है और सबसे महत्वपूर्ण बात कि आपको जितना हो सके उतना सत्यवरत का पारण करना है जूट नहीं बोलना है च आपके होने का एहसास कराएंगे और आपके कुल पर आपके परिवार पर उनकी छत्र छाया फिर से स्थापित हो जाएगी। जी हाँ, दोस्तों, देवी देवता हमारा गाव हमारा दिखावा नहीं चाहते। ये तो हमारे भाव से प्रसन्न हो जाते हैं। आप ऐसा भाव करेंगे और आपके जीवन में बदलावाने शुरू हो जाएंगे तो आपको यह करना है और आप इस बीच में एक दीपक अपने घर की देहरी पर मध्य में रखना है। दोस्तों, ना इधर ना उधर दीपक, अपने घर की देहली इचकी। मध्य में अपनी कुल देवी देवता के नाम से चलाना अब शुरू कर दें या दोस्त को विश का नाम ना पता हो लेकिन आप जल आईए आप देखेंगे कि आपको कोई ना कोई संकेत अवश्य मिलेगा फिर जब आपको संकेत मिल जाए तो फिर आप पूरे विदिविधान से उनकी पूजा पाठ करना शुरू कर दीजिए अपने घर के अन्य सदस्यों को भी प्रेरित करिये और उनका जो भी विशेश देवी अस्थान हो वहाँ पर जाकर उनके दर्शन करके प्रसाद वगेरा अवश्य चड़ाई है बस आप देखेंगे आपका जीवन बदल जाएगा दोस्तो देवी जो आपसे नाराज हो चुकी हैं वे फिर से आपके घर में आ जाएंगे आपके घर की रक्षा करेंगे ये बहुत आवश्यक है दोस्तो जब तक आप इन कारियों को नहीं करेंगे अभी हमने पत्र के बारे में ज्यादा बात नहीं की है किसी अन्य वीडियों में करेंगे लेकिन फिर के लिए आप फिलहाल दो कारिय कर सकते हमने आपको बताया कि वह रोठी वाला उपाय आप कर सकते हैं दूसरा कि आप एक दीपक अपने घर की दक्षिन दिशा में चला सकते हैं अब ऐसे में आपको यह ध्यान देना है कि दीपक की बातें कि जो लोग होगी वह उत्तर दिशा की ओर होगी और दीपक आपका घर की दक्षिन दिशा में रखा जाएगा बस ये दो दीपक आप रखिये कुल देवी के नाम से और एक पित्रों के नाम से और आप देखेंगे कि धीरे धीरे नकारातमत उर्जा में चटनी लगेंगे और आपके घर में आमदनी बढ़ने लगेगी बीमारियां दूर होने लगेंगी लोगों में सुप्रीम बढ़ने लगेगा और सबसे महत्वपून बात की जो भी पैसा आपके घर में आएगा वह रोकेगा भी और अच्छे कारियों में खर्च होगा जी हाँ, दोस्तों, घर के बच्चे भी बड़ों का सम्मान करना शुरू कर देंगे बात मानेंगे और घर की उन्नती होने लगेगी तो यह सब प्रभाव आपके जीवन में आने लगे है जी हाँ, दोस्तों, तो यह तो थी जानकारी की कौन सी देवी है जो आपसे नाराज होने वाली है यदि आपके मन में कोई प्रशन उठता है इस वीडियो से संबंधित आप कमेंट करें हम आपके प्रशनों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे और आपको जो भी सर्वश्रेष्ट जानकारी होगी वह देने का प्रयास करेंगे आपका जीवन सुंदर हो, स्वर्ग के समान हो, फूलों के समान आपका जीवन, मैं के बस यही हमारी कामना है इसी कामना के साथ आज के इस वीडियो को विराम देते हैं कमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ जैमा भवानी लिखे हैं माता आपका उद्धार करेंगी, कल्यान करेंगे, आपका जीवन सुन्दर और सरल होगा और यदि हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई है तो फिर वीडियो को लाइक अवश्य करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन दबाना मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जैनल आपका जैनल